हेलो एवरीवन, वेलकम अगेन इन लंवरी देतीवन, सरकारी नौकरी 20,000 पोस्ट आई है, स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट से, जूनियर टीचर की वेकेंसी है, जोगी डिस्टिक वाइस वेकेंसी निकाली गई है, 125 के टीचर और 6 to 8 के टीचर, तो कौन-कौन एलिजि जूनियर टीचर 2023, तो सारी चीज़े आप लोगों को यहीं पर मिल जाएंगी, नोटिफिकेशन आपको मिलेगा, पहले 22 अगस्त को नोटिफिकेशन जारी हुआ, शौर्ट में, अब डिटेल में अडवर्टीजमेंट आ चुकी है, सलेबस ऑफ जूनियर टीचर, उसके बा देखें, डिटेल में, यदि आप application करेंगे, और कौन-कौन यहाँ पर eligible रहेंगे, कौन नहीं रहेंगे, वो भी सारी चीज़े हम अच्छे से देखने वाले हैं, सबसे पहले मैं आप लोगों को payment यहाँ पर दिखा देती हूँ, payment जो है, यहाँ पर कैसे दिया जाएगा, य जूनियर टीचर 2023, तो यहाँ पर फर्स्ट जो है, यहाँ पर नंबर आप देखें, सबसे पहले आप लोगों को सेलरी जो है, 11,100 रुपए आपको यहाँ पर दी जाएगी, ठीक है, उसके बाद जो है, तीन साल बाद, आप तीन साल जो है, यहाँ पर काम कर लेंगे, सरकार आप लोगों को मिलने वाली है, आप चलिए डिटेल में एडवर्टीजमेंट हम देख लेते हैं, ता ओडिसा गजट एजूकिशन इंफॉर्मेशन जूनियर टीचर्स के लिए, यहाँ पर आप नीचे आएंगे, तो एडवर्टीजमेंट में आप लोगों को एलिजिबिल चाहिए और दो साल का जो है, आप लोगों के पास डिपलोमा भी होना चाहिए, बन टू फाइफ के टीचर्स के लिए, हाईर सेकेंडरी या इसके एक्विलेंट अगर आपने क्या है, वो फुर्टी फाइपरसेंट मार्क से हैं आपके, और दो साल का डिपलोमा है, आपके पास एलिमेंटरी एजुकेशन का, तो भी आप यहाँ पर एप्लिकेशन फॉर्म डाल सकते हैं, यदि आपने हाईर सेकेंडरी या इसके एक्विलेंट पचास प्रतिशत अंक हासिल किये हैं, और चार साल का आपके पास डिपलोमा इन एलिमेंटरी एजुकेशन, बीलेट आपने कर रखा है, तो भी आप यहाँ पर अपलाए कर पाएंगे, हाईर सेकेंडरी ट्वेल्थ यानि इसके साथ में पचास प्रतिशत अंक और दो साल का अपने स्पेशल एजुकेशन में अगर आपने डिपलोमा किया है, तो भी आप यहाँ पर एलिजिबल रहेंगे, ग कई स्टुडेंट ऐसे होते हैं, जो कि अलग अलग स्टेट के जो टैट एक्जाम निकलते हैं, जैसे एच टैट निकलता है, एमपी टैट निकलता है, तो वह भी जो है देते हैं, यदि आप लोगों ने ओ टैट क्लियर किया है, तो आप यहाँ पर एलिजिबल रहेंगे, स साल का जो B.C.B.A.D. या B.A.B.A.D. आपने किया है, तो भी आप यहाँ पर एलिजिबल हो जाते हैं, या ग्रेजुएशन 50% मार्स के साथ में, स्पेशल एजुकेशन 1-year B.A.D. तो भी आपका चल जाएगा, पोस्ट ग्रेजुएशन के साथ में 55% मार्स हैं आपके पोस् भी आप लोगों ने पढ़ी हो, तो यह जो यहाँ पर बताया है कि O.T.C.C.L.E.R. होना चाहिए, तो अदर स्टेट के स्टूडेंट जिन्हों ने O.T.C.L.E.R. नहीं किया है, तो वो यहाँ पर एलिजिबल नहीं हो पाएंगे, और O.T.C.L.E.R. किया है, तो वही पॉम फिल कर पाएंगे, उम्र जो है 18 साल से लेकर 38 साल कही गई है, यहाँ पर आप लोगों का एक ओनलाइन कंप्यूटर बेस्ट टेस्ट होगा, स्लेबर जो है वह भी बिल्कुल दिया गया है, तो इसे जो है वो डेटेल में आप देख लें, बाकी जो है यहाँ पर इसकी जो म स्लेमेटिक्स 2023, आपको यहाँ पर बिलिंग करता हूँ दिख रहा है, इस पर आप लोगों को क्लिक करना है, तो यह पेज ओपन हो जाएगा, यहाँ सारी चीज़ें आपको पता चल जाएंगी, नोटिफिकेशन डेटेल में आप यहाँ देखें, और उसके बाद जो है सली तो यदि आपके काम की है, आप लोग eligible हैं, आपने OTAT क्लियर किया है, BAD किया है, तो आप यहाँ पर फॉर्म डाल सकते हैं, मिलेंगे नेक्स वीडियो में, थैंक यू